तो चीज बड़ी है मस्त मस्त तो चीज बड़ी है मस्त मैं चीज बड़ी हूं मस्त हाई दया इह का इदे भी आंका को का हुआ इप भाले तो आइसी नहीं दिखती थी कलियों जैसा उसने जपाया हर अदा में नूर है आया तेरा जिस से पड़ गया पाला अच्छे को गलत कर डाला तेरा ओ बीबे एक बाबू तो एक कब ठीक ठाक निख रहे हैं लेकिन इदे भी आंका किसा अकल को है बदल गई अरे हाँ भाबी जी ये दिव्यांका नहीं कोई और है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है नच बली में विवेक के पार्टनर कैसे बदल सकती है ये तो रियालिटी शो है इसमें ट्विस्ट कैसे आ सकता है क्यों चौक गए ना नच बली में विवेक की नई पार्टनर को देखकर यही सोच रहे हैं न कि अचानक दिव्यांका की जगे ये कौन हसीना है बई ये तो है दिव्यांका और विवेक की कोरिग्राफर जिनोंने आज नच बली में विवेक का हाथ थाम दिया है दरसल ये पूरा हेर फेर हुआ है दिव्यांका की कमर में आई हुई मोच की वज़े से जी हां नचबली के रियर्सस के दौरान दिव्यांका के कमर में अचानक सूर का छटका लगा जिसकी वजह से उन्हें कुछ दिनों के लिए आराम करने के लिए कहा गया इसलिए आज विवेक अपनी कुरिग्राफर के साथ उत्रे है स्टेज पर भाई दिव्यांका के बिना भले ही ये डांस अधूरा लगे लेकिन विवेक ने इसे मस्त बनाने की पूरी कोशिश की है भाई पती देव की इस कोशिश ने दिव्यांका को खुश कर दिया और देखें कैसे वो अपनी पती की तारीफ कर रही है और इमोशनल हो रही है बही इमोशनल होना तो बनता है आखिर विवेक अकेले दोनों का सपना पूरा करने में लगे है अब विवेक की इस धमाकेदार परफॉमेंस के बाद जरब प्रीतम और उनकी पत्नी का ये जबरदस परफॉमेंस भी देख लीजिए तो इंतिजार कीजिए नच बले के इस एपिसोड के बादी परफॉमेंस को देखने के लिए लतिका पंडित मुंबई आज तक लतिका बाद के लिए नच बदीए जयातक पूंग